Hello friends, मेरा नाम है सौरभ और आप सभी का Techy Sourav यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों अगर आपके भी फोन में ये Truecaller नाम का एप्लीकेशन है तो दोस्तों आज मैं आपको एक इसी Truecaller की एक ऐसी सेटिंग बताऊंगा जिसके जरिए आप किसी का भी झूठ पकड़ सकते हैं। दोस्तों कई बार क्या होता है कि जब कभी भी हम अपने फ्रेंड को या फिर फैमिली मेम्बर को या फिर गर्लफ्रेंड को भी फ़ोन करते हैं तो कई बार क्या होता है कि फ़ोन कोई भी रिसीव नहीं करता और जब हम उनसे पूछते हैं कि भाई तुमने मेरा फ़ोन क्यों नहीं रिसीव किया, तो वो कोई भी बहाना बता देता है कि मेरे पास मेरा फ़ोन नहीं था या फिर मैं बिजी था, कुछ भी कारण बता देता है। लेकिन दोस्तों आज मैं आपको एक ऐसे सेटिंग बताऊंगा जिसके जरिए आप पता लगा पाएंगे कि कि उसने सच में आपका फ़ोन जानबूझकर उठा नहीं उठाया या फिर उसके पास फ़ोन था फिर भी नहीं उठाया। ठीक है, तो मैं आपको बताऊंगा कि एक सेटिंग के बारे में जिसके जरिए आप ये सारा कुछ पता लगा पाएंगे। तो दोस्तों अगर आप भी इस सेटिंग के बारे में जानना चाहते हैं तो इस छोटी सी वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा, इस सेटिंग के बारे में आपको सारा कुछ बता दूंगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक ही रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो सबसे पहले इस वीडियो को लाइक कर दे और इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। और हमारे चैनल पर अगर आप नए हैं तो इस लाल वाले बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करें और इस घंटी को दबाकर यहाँ से ऑल के ऊपर क्लिक जरूर कर दे ताकि हमारे लेटेस्ट वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले मिल जाएगी। और दोस्तों आपको नीचे जाकर एक कमेंट भी कर देनी है, यहाँ पर आपको नाइस लिख देना है, उसके बाद आपको इस कमेंट को भेज देना है। ठीक है, इतना काम आपको जरूर से करना है और मुझे सपोर्ट जरूर करना है। तो चलिए मैं आपको इस सेटिंग के बारे में बता देता हूँ कि किस तरह से आप इस सेटिंग की मदद से किसी का भी झूठ पकड़ सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको क्या करना है, आपको Truecaller को अपडेट कर लेना है प्ले स्टोर से। ठीक है, तो इसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां से भी क्लिक करके आप Truecaller application को अपने फोन में अपडेट कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको Truecaller को ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पर आपने जितने भी कॉल किए होंगे वो सारे कुछ यहाँ पर आपको शो होने लगेंगे। अब मैं आपको ट्रिक बताता हूँ कि किस तरह से आप उसके साथ मतलब पता लगा पाएंगे कि उसके फ़ोन में लास्ट सीन कब दिखाया गया था, उसने अपने फ़ोन को लास्ट सीन कब किया था। ठीक है, मतलब फ़ोन को लास्ट यूज़ कब किया था। तो इसी से आप उसका पता लगा पाएंगे कि उसके पास उसका फ़ोन था या फिर नहीं था। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं, जैसे कि मैं मैंने यहाँ पर एक कॉन्टैक्ट में आपको दिखाना चाहूँगा। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं इस कॉन्टैक्ट से मैंने बारह बजकर संतावन मिनट पर बात किया और लास्ट सीन इसका सेवन फिफ्टी नाइन मतलब कि सात बजकर उनसठ मिनट पर इसका लास्ट सीन आ रहा है। मतलब कि आप देख सकते हैं इसने फ़ोन को लास्ट बार इतना टाइम पर यूज़ किया है। मतलब आपको यहाँ पर पता लग जाएगा कि उसने अपना फ़ोन कब और कितना बजे यूज़ किया है। अगर दोस्तों वो अभी उसके फ़ोन को यूज़ कर रहा होगा तो यहाँ पर आपको लास्ट सीन की जगह ऑनलाइन दिखाई देगा और इससे आप पता लगा पाएंगे कि उसका फ़ोन उसके पास ही है और आपकी कॉल को वो जानबूझकर नहीं उठा पा रहा है या फिर कोई और भी कारण हो सकता है। अब दोस्तों आप बोलेंगे कि भाई मैं इस तरीके से किसी का भी जो है डिटेल ऑनलाइन पता कर पा रहा हूँ तो मेरा भी तो कोई ऑनलाइन स्टेटस पता कर लगा। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको एक सेटिंग बताऊंगा जिसके जरिए आप अपना स्टेटस हाइड कर पाएंगे, आपको कोई भी ट्रैक नहीं कर पाएगा। तो सिंपली आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको थ्री लाइंस के ऊपर क्लिक करना है। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं लेफ्ट साइड में आपको थ्री लाइंस मिलेगा, तो इसके ऊपर आप ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको नीचे सेटिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही जैसे ही आप सेटिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको प्राइवेसी सेंटर के ऊपर जाना है। जैसे आप प्राइवेसी सेंटर के ऊपर जाएंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा अवेलेबिलिटी, तो इसको आपको ऑफ कर देना है। जब भी आप इसको ऑफ कर देंगे तो आपको कोई भी ट्रैक नहीं कर पाएगा, आपको कोई भी पता नहीं लगा पाएगा कि कब आप ऑनलाइन आए Truecaller में या फिर कब आपने फ़ोन को यूज लास्ट बार यूज किया या फिर नहीं किया। तो दोस्तों इस तरह से आप किसी का भी झूठ पकड़ सकते हैं कि उसने आपका फ़ोन या फिर जानबूझकर नहीं उठाया या फिर वो सच में बिजी था। इस तरह से आप इसका यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों I hope आपको ये ट्रिक काफ़ी पसंद आई होगी, आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हम हमारे चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दें। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।